फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे। आज फिर से हम आपके लिए एक बहुत बड़ी और बहुत ही अच्छी जॉब recruitment लेके आ रहे हैं और ये निकल के आ रही है श्री ANU ANAND कंस्ट्रक्शंस की तरफ से। आ, बहुत बड़ी और बहुत ही अच्छी कंपनी है, बेसिकली एक लोकल कंपनी है। वहाँ पे से civil engineer के लिए जॉब recruitment निकल के आ रही है। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट पोस्ट है, इसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। अप्लाई करना कैसे है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है, एक्सपेक्टेड सैलरी क्या रहेगी, हर चीज़ को प्रॉपर डिस्कस करेंगे, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है A D Singh and I welcome you all on my channel civil engineering destination and I S O certified channel for regular job updates. आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कल दोस्तों शाम को हमने अपनी पहली क्लास ली थी जिसमें मैंने आपको current affairs पढ़ाए थे। हमारी लाइव क्लास थी जो हमारा सेकंड चैनल पे चला था। इसका बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आया है, मुझे बहुत अच्छा लगा, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा समझ में आया है। आपने अगर इसे नहीं देखा है तो आप जाके इसे देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। नॉलेज, अ, बहुत अच्छी थी, कंटेंट भी बहुत अच्छा था। प्लीज़ इसका जाके प्रॉपर फ़ायदा उठाइए। हमारा ये पहला चैनल है जो कि पहला ये इनिशिएटिव उठा रहा है कि वो civil engineering से जो रिलेटेड current affairs है बस वही आ, आप लोगों को बता रहा है। तो प्लीज़ इस चीज़ का प्रॉपर फ़ायदा उठाइए, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। बात कर लेते हैं थोड़ी सी recruitment के बारे में। तो ये बेसिकली निकल के आ रही है श्री ANU ANAND कंस्ट्रक्शंस की तरफ से, एक PRIVATE कंपनी है, बेसिकली एक लोकल कंपनी है। इसकी जॉब लोकेशन PATNA BIHAR रहने वाली है। बेसिकली ये BIHAR की कंपनी है, ठीक है। तो बहुत टाइम से लोग बोल रहे थे कि सर, अ, BIHAR साइड से, PATNA साइड से या फिर नॉर्थ इंडिया साइड से recruitment नहीं आ रही है, तो अब देखो आने लग गई हैं, ठीक है। अ, तो काफ़ी अच्छा मौका है, किसी को अप्लाई करना चाहिए। ये कंपनी बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करती है, काफ़ी अच्छा काम कर रही है। थोड़ा बहुत इंटीरियर डिजाइनिंग का भी काम है, जैसे कि आप देख सकते हो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। आ, अब थोड़ी अगर बात कर लेते हैं वैकेंसी के बारे में, तो बेसिकली ये इनका एक, आ, नोटिफिकेशन है, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पे बेसिकली, अ, दो तरह की जॉब recruitment निकली हुई है। पहली है SITEENGINEER की, दूसरी है सुपरवाइजर सिविल की। अगर आप SITEENGINEER के लिए अप्लाई करते हो तो यहाँ पे चार से पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। क्वालिफिकेशंस में बीटेक मांग ली गई है। एक्सपीरियंस किसमें होना चाहिए, तो रियल स्टेट में आपको थोड़ा बहुत काम होना चाहिए, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत काम होना चाहिए। ये हो गई एक्सपीरियंस वालों की बात। फ्रेशर्स की बात कर लेते हैं, तो जो फ्रेशर्स के लिए वैकेंसी आ रही है वो यहाँ पे सुपरवाइजर की वैकेंसी आ रही है। क्वालिफिकेशंस में अगर आपने डिप्लोमा या फिर बीटेक कर रखा है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो सिविल में। वर्क एक्सपीरियंस में जीरो से वन, यानी कि फ्रेशर्स यहाँ पे कंप्लीटली एलिजिबल है, तो हर किसी को यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। फ्रेशर यहाँ पे ज़रूर ज़रूर फॉर्म भर सकते हैं। फिर भी अगर थोड़ी बहुत रियल स्टेट में अगर आपको जानकारी है, यानी कि हाई राइज बिल्डिंग की, इंफ्रास्ट्रक्चर की थोड़ी बहुत जानकारी है, तब आपको यहाँ पे प्रेफरेंस मिल सकती है। सैलरी की बात करें तो वो भी क्लियर नहीं है। बेस्ट इन, बेस्ट इन इंडस्ट्री लिखा है, यानी कि जो भी, अ, नॉमिनल सैलरी होगी वो यहाँ आपको मिल जाएगी, बट पोस्ट काफ़ी अच्छी है। नंबर ऑफ वैकेंसीज नहीं बताई गई हैं, इसी के साथ साथ लास्ट डेट भी कुछ नहीं है, एज सून एज पॉसिबल इसकी रहने वाली है। फाइनल ईयर एलिजिबल नहीं है, ये ये बात मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हो तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और फिर शॉर्टलिस्ट करने के बाद आपको आपकी मेल आईडी पे एक मेल आएगा और फिर आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। और इसी के साथ साथ इसे आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो। प्रेफरेंस लोकल को ही मिलेगी ये, क्योंकि जितनी भी छोटी कंपनियां होती हैं प्रेफरेंस हमेशा अपने लोकल कैंडिडेट को ही देती हैं। फिर भी अगर एक एक्सपेक्टेड सैलरी की बात कर लेते हैं सुपरवाइजर लेवल पे तो आ, कुछ नहीं कुछ नहीं तो आ, दस से लेके पंद्रह हज़ार के बीच में होने की उम्मीद है। फ्रेशर लेवल पे इतना ही मिलता है और अगर डिप्लोमा वाले हैं तो आ, सात से आठ हज़ार हो, हो सकती है यहाँ पे आपकी सैलरी। और अगर SITEENGINEER के लिए चार से पाँच साल के एक्सपीरियंस के लिए जाते हो आ, तो कुछ नहीं कुछ नहीं तो तीस से पैंतीस हज़ार, हाँ पैंतीस चालीस हज़ार यहाँ पे आपको आराम से मिल जाएंगे इतने एक्सपीरियंस के साथ, ठीक है। तो ये आपकी एक्सपेक्टेड सैलरी है। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको इस मेल आईडी पे अपना रिज्यूमे भेज देना है। अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हो तो आपको कॉल किया जाएगा। इसी के साथ साथ आ, मैंने एक वीडियो भी बना रखा है कि आखिर रेज्यूमो को, जो भी हमारा मेल होता है, रेज्यूमे होता है, उसको भेजना कैसे चाहिए। इसका लिंक मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको नहीं पता है कि फॉर्मेट क्या होता है किसी भी मेल का, तो जाके प्लीज़ इस वीडियो को एक बार देख लीजिए, समझ लीजिए, जब समझ में आ जाए तभी आप जाके इस कंपनी के लिए अप्लाई करिएगा। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है, आई थिंक हर किसी को अप्लाई करना चाहिए। लड़के लड़कियाँ दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, बीटेक डिप्लोमा दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। और हर हर डिटेल्स मैंने आपको इसकी बता दी है। तो ठीक है, आ, हर चीज़ मैंने आपको यहाँ बता दी है। लास्ट डेट इसकी सच सच कुछ नहीं है, एज सुन एज पॉसिबल यहाँ पे रहने वाली है। और ठीक है, बस आ, आज के लिए अभी के लिए इतना ही। I hope आपको मेरी बात आज की पसंद आ गई होगी। मेल आईडी इसकी प्रॉपर काम कर रही है, मैंने खुद चेक करी है। और प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मुझे पता चला है कि आप में से 50% बच्चे, मैंने जब एनालिटिक्स में देखा तो 50% बच्चों ने चैनल सब्सक्राइब करके रखा ही नहीं है। तो बेटा प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो। हम लोगों को मोटिवेशन ऐसे ही मिलता है। मैं आपके लिए जो नई नई चीज़ें करता हूँ उसके लिए मोटिवेशन मुझे उसी से मिलता है। तो I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो फिलहाल आज के लिए अभी के लिए इतना ही। So thank you and God bless all of you.